नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस के बीच में क्या अलायंस होगा, इस पर तमाम राजनीतिक दलों की नजर है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के Twitter के ऊपर पूछे 10 सवालों के बाद कांग्रेस दोहरी दुविधा में पड़ गई है। एक दुविधा तो ये कि नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ अलायंस अभी तक मुकम्मल नहीं हुआ है, सीट शेयरिंग के ऊपर झगड़ा जारी है, और दूसरी तरफ आइडियोलॉजिकल लेवल पर, नेशनल लेवल पर भारतीय जनता पार्टी ने कांग्रेस के ऊपर प्रहार किया है कि क्या नेशनल एक ऐसी पार्टी के साथ कांग्रेस अलायंस करने जा रही है जो पार्टी घाटी का सांस्कृतिक वर्चस्व और जो सांस्कृतिक छवि है घाटी की तब्दील करने की बात कर रही है, जो शंकराचार्य की का नाम तब्दील करने की बात कर रही है, जो अन्य कुछ और बातें कर रही है। तो क्या बीजेपी ने आइडियोलॉजिकल सवाल जब पूछे हैं तो इसके बाद कांग्रेस के खेमे में हड़कंप है, और हड़कंप के साथ में कांग्रेस की सबसे बड़ी बदकिस्मती यह है कि कांग्रेस में बड़बोलों की कोई कमी नहीं है। पार्टी का जो नेतृत्व है वो क्या कह रहा है और नीचे जो बड़बोले हैं वो क्या कह रहा है, वो भी एक परेशानी बनी हुई है कांग्रेस के लिए। और जो पेच फंसा हुआ है, मेरी जानकारी के मुताबिक पेच फंसा हुआ है डोडा ईस्ट की सीट के ऊपर, जहां पर ऑलरेडी खालिद नजीब सोहरवर्दी ने फॉर्म भर दिया है, नॉमिनेशन फॉर्म भर दिया है। भद्रवाह से महबूब इकबाल तैयार हैं, उन्होंने अपने रुफका को, अपने साथियों को कहा है कि मुझे फोन आ गया है और मुझे कह दिया गया है भाई आप भी नॉमिनेशन पेपर लेकर तैयार रहें। इंदरवाल में प्यारेलाल शान, माफ कीजिएगा प्यारेलाल तैयार, प्यारेलाल शर्मा तैयार हैं और उनका यह है कि मैं तो यहां का सबसे ताकतवर कैंडिडेट मैं हूं, तो मैं इंदरवाल कॉन्स्टिट्यूंसी को छोड़ूं क्यों। और कांग्रेस के पास शेख जफर फिलहाल प्रत्याशी हैं, दूसरा कोई प्रत्याशी तो अभी तक कांग्रेस की तरफ से आया नहीं। और बानिहाल में सज्जाद शाहीन ने कल कहीं जनसभा को संबोधित किया और ठीक ठाक टिप्पणियां जो है वो कांग्रेस के नेताओं के ऊपर कर मारी हैं। और उनके जो दाएं बाएं के लोग हैं वो ऑलरेडी कह रहे हैं भाई चुनाव तो हम अकेले लड़ेंगे, हम तो किसी के साथ मिलकर नहीं लड़ेंगे, और अगर अलायंस होगा भी हम तब भी खड़े होकर चुनाव लड़ेंगे। सुरनकोट में चौधरी मोहम्मद अकरम ने नेशनल कॉन्फ्रेंस इसलिए ज्वाइन की थी कि वहां से वो नेशनल कॉन्फ्रेंस के मैंडेट पर शाहनवाज चौधरी के खिलाफ चुनाव लड़ेंगे जो कांग्रेस के प्रत्याशी बन सकते हैं। लेकिन अगर अलायंस हुआ और वही अभी तक जो खबरें आ रही हैं तो सुरनकोट जो है वो जा रहा है कांग्रेस के पाले में, तो अगर वो कांग्रेस के पाले में गए तो चौधरी अकरम के जो दाएं बाएं के लोग हैं वो कहते हैं जनाब हम तो लड़ेंगे। उसके बाद थाना मंडी की भी यही सूरत हाल है। और रजौरी में एक रिटायर सरकारी मुलाजमत से रिटायर आए जज साहब जो हैं वो भी इंतजार में हैं कि भाई मैंडेट की अनाउंसमेंट होगी, मैंने तो सरधर की बाजी लगा दी हुई है और अब अगर शब्बीर खान को मैंडेट मिल गया तो मैं यहां क्या करूंगा। सुरनकोट में यह पोजीशन है। उसके बाद थानामंडी की सीट भी जो है वो भी कांग्रेस को दी जाएगी, ऐसी भी जानकारी मिल रही है, और रजौरी भी कांग्रेस को मिलेगी, ये भी जानकारी मिल रही है। नौशेरा सुंदरबनी में कांग्रेस मजबूत हुई है तो कांग्रेस के मुख्य प्रवक्ता रविंदर शर्मा भी प्रबल दावेदार हैं। उनका यह है कि जनाब मेरी प्रबल दावेदारी है तो ये नेशनल कॉन्फ्रेंस को क्यों दी जा रही है। लेकिन नेशनल कॉन्फ्रेंस के पास सुरेंद्र चौधरी है, वो ज्यादा मजबूत कैंडिडेट है, नेशनल कॉन्फ्रेंस का मानना है, तो यहां पे भी लड़ाई है। कांग्रेस में सूत्र बताते हैं कि नेशनल कॉन्फ्रेंस का कहना है आइए जम्मू में फ्रेंडली कॉन्टेस्ट कर लेते हैं, आप भी खड़े करिए कैंडिडेट, हम भी खड़े करते हैं कैंडिडेट, जो जीता वो सिकंदर। बिश्नाह की सीट हमको दीजिए, नगरोटा की सीट हमको दीजिए, उसके अलावा कुछ और सीटों के ऊपर वो कह रहे हैं कि आप हमको दे दीजिए, यहां पर हम अपने प्रत्याशी खड़े करेंगे। नेशनल कॉन्फ्रेंस दावेदारी कर रही है। कांग्रेस का कहना जी ये तो हम दे नहीं सकते। बानिहाल की सीट के ऊपर विकार रसूल 27 तारीख को पर्चा भरने जा रहे हैं, ऐलान कर दिया उन्होंने, जबकि अभी तक अलायंस ने इस सीट को लेकर क्लैरिटी से कुछ कहा नहीं है। और सबसे कमाल बात यह है कि इस समय नेशनल कॉन्फ्रेंस, जो मेरी जानकारी है उसके मुताबिक सूत्र बताते हैं कि नेशनल कॉन्फ्रेंस ने 90 की 90 सीटों के ऊपर अपने प्रत्याशियों को कहा है कि आप फॉर्म भर के, फॉर्म भरने के लिए तैयार रहिए, पर्चा हाथ में रखिए, पर्चा लेकर तैयार रहिए, आपको किसी भी वक्त कहा जा सकता है पर्चा भरिए। दूसरी तरफ कांग्रेस जो है वो असमंजस की स्थिति में है कि भाई अगर अलायंस नहीं किया तो ऑन पेपर, देखिए जमीनी स्तर पर क्या होगा वो तो चुनाव जब लड़ाई शुरू होगी तब पता चलेगा, लेकिन ऑन पेपर इस समय कांग्रेस नेशनल कॉन्फ्रेंस के मुकाबले में कमजोर नजर आ रही है और कांग्रेस को खुद भी लग रहा है कि अगर हम अलायंस में चुनाव नहीं लड़ेंगे तो वो सफलता जो हमको अलायंस में मिलेगी वो शायद हमको सफलता अलायंस के बाहर रहकर ना मिले। कई सीटें हैं जिन सीटों के ऊपर नेशनल कॉन्फ्रेंस जब तक हमारी मदद नहीं करेगी चुनाव जीतना संभव नहीं है। अब ये विरोधाभास है। इस विरोधाभास के बीच में नेशनल कॉन्फ्रेंस के मैनिफेस्टो के ऊपर हंगामा है कि जनाब ये देखिए नेशनल कॉन्फ्रेंस तो मैनिफेस्टो में वो सारी बातें कर रही है जो सारी बातें घाटी में अलगाववाद को बढ़ा सकती हैं, आतंकवाद को बढ़ा सकती हैं, ये तो देशद्रोहियों के हौसले मजबूत करने वाली बात है। ये सारी बातें भारतीय जनता पार्टी के नेता कह रहे हैं। आज भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता तरुण चुग, जिनको जिम्मेदारी है जम्मू कश्मीर की, उनका भाषण सुन रहा था मैं, प्रहार पे प्रहार नेशनल कॉन्फ्रेंस के ऊपर कर रहे थे। और दूसरी तरफ राम माधव जम्मू कश्मीर में है और जिस दिन से आए उस दिन से लड़खड़ा रही है कश्ती कांग्रेस की, हिंडोले खा रही है कांग्रेस नेशनल कॉन्फ्रेंस की कोलिशन की कश्ती। अब होगा या नहीं होगा, अब इसमें होगा या नहीं होगा, आइए इसको लेकर मैं आपको बताता हूं कि मुझे क्या दिख रहा है। पहली बात, नेशनल कॉन्फ्रेंस इस बात को लेकर 100 परसेंट कॉन्फिडेंट है कि उनकी हवा चल रही है। और अगर आप मेरे पुराने सारी स्टोरीज निकालेंगे, वीडियोस निकालेंगे, आप देखेंगे कि मैंने हर वक्त यह कहा कि नेशनल कॉन्फ्रेंस को इस बात का पूरा पूरा यकीन है कि उनकी हवा चल रही है। उन्हें विश्वास है कि लगभग 30 से 35 सीटें ऐसी हैं जिन पर वो जीत रहे हैं। और आपको अचरज होगा जानकर कि भारतीय जनता पार्टी का नेतृत्व भी और उनके कुछ लीडर भी जिनसे मेरी बात हुई, वो मानते हैं कि नेशनल कॉन्फ्रेंस इन असेंबली के चुनाव में सबसे आगे है और संभवतः 30 से 35 सीटों पर वो जीतने की उनकी आशंका है। ठीक है जी। और नेशनल कॉन्फ्रेंस को खुद भी यह लग रहा है कि हां, इतनी सीटें तो हम अपने बलबूते पे, अपने दमखम पे जीत लेंगे। यही कारण है कि नेशनल कॉन्फ्रेंस को कोई मजबूरी नहीं है कि वो कांग्रेस के साथ कोई अलायंस करे। नेशनल कॉन्फ्रेंस की लीडरशिप ये बात भी जानती है कि अगर आपको जम्मू कश्मीर में सत्ता में रहना है और जम्मू कश्मीर के लोगों को यूनियन टेरिटरी में सुखद अनुभव करवाना है और ब्यूरोक्रेटों से अपने काम करवाने हैं, तो संभवतः वो तभी संभव होगा जब केंद्र में जो सरकार सत्ता में है उस सत्ताधारी दल के साथ जम्मू में हमारा किसी किस्म का कोई रिश्ता, जम्मू कश्मीर में हमारा कोई रिश्ता बन जाए। ये नेशनल कॉन्फ्रेंस का नेतृत्व इस बात को समझता है। उमर अब्दुल्ला भले ही इस बात से इनकार करें, मगर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला इस इक्वेशन को, इस मैथमेटिकल कैलकुलेशन को समझते हैं। और वो ये भी जानते हैं कि जम्मू कश्मीर में इस वक्त एक यूनियन टेरिटरी है। इस यूनियन टेरिटरी में तमाम ताकतें लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास हैं। अब इन ताकतों का अगर भरपूर इस्तेमाल करना है और लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास जो ताकतें हैं उन ताकतों को भी अगर इस्तेमाल करना है तो रास्ता नई दिल्ली से होकर जाता है। अगर नई दिल्ली में होती कांग्रेस तो रास्ता कांग्रेस के घर से जाता, तो तो यकीन जानिए ये जो लड़ाई चल रही है ये लड़ाई होती ही नहीं। जो कांग्रेस कहती वो नेशनल कॉन्फ्रेंस मानती, और जो नेशनल कॉन्फ्रेंस कहती उस पर कांग्रेस सोच विचार करती और अभी तक अलायंस की घोषणा हो गई होती। क्यों? क्योंकि नेशनल कॉन्फ्रेंस के मन में होता, मस्तिष्क में होता कि हम 28 लाएं, हम 22 लाएं, हम 20 लाएं, कांग्रेस 15 लाए, 18 लाए, केंद्र में सरकार है, मुख्यमंत्री हमारा, और फिर हम सब कुछ मैनेज कर लेंगे। अब नेशनल कॉन्फ्रेंस का जो एजेंडा है, जो मैनिफेस्टो है, उस मैनिफेस्टो में 370 को छोड़ दीजिए, 35 को छोड़ दीजिए, या बाकी बातें जो संवैधानिक बातें वो कर रहे हैं, वो नेशनल कॉन्फ्रेंस की लीडरशिप भी जानती है कि इन सारी बातों को संभव करना मुश्किल है, नामुमकिन है, नहीं होगा। शेर आप कोई भी लिख दीजिए अपने मैनिफेस्टो के पहले पन्ने पर या आखिरी पन्ने पर, ख्वाब ख्वाब ही रहेगा, कभी शर्मिंदा ताबीर नहीं होगा। ठीक है जी। और यह भी मैं बात बता दूं बड़े वसूख के साथ और बड़ी जिम्मेदारी के साथ कि नेशनल कॉन्फ्रेंस अगर ये जहन में रखकर बैठी है कि नई दिल्ली में कांग्रेस की सरकार आएगी तो वो 370 में दोबारा से कोई अमेंडमेंट करके वो स्पेशल स्टेटस रिस्टोर करेगी, तो इसकी संभावना भी ना के बराबर है। क्योंकि अब भारत में जो भी चुनाव होंगे उसमें नेशनलिज्म, नेशनल सिक्योरिटी, ये दो बड़े मुद्दे होंगे और इन दो बड़े मुद्दों पर पार्टी का रुख, पार्टी का रवैया क्या है, बड़े हद तक तय करेगा कि आपको लोग चुनकर दिल्ली में बिठाएंगे या नहीं बिठाएंगे। तो जम्मू कश्मीर पर कोई भी लचक अगर कोई दल दिखाता है तो उस दल के लिए जम्मू कश्मीर की 5 लोकसभा की सीटों पर तो आसानी होगी, लेकिन पूरे देश भर में परेशानी होगी। तो कोई भी दल जम्मू कश्मीर की 5 लोकसभा की सीटों के लिए पूरे देश की लोकसभा सीटों पर असर डालने वाला कोई काम नहीं करेगा, चाहे वो बीजेपी हो चाहे वो नेशनल कॉन्फ्रेंस हो। लेकिन चुनाव चुनाव है, जीतना जीतना है। तो ये बात तो पहले समझ लीजिए कि नेशनल कॉन्फ्रेंस को इस समय किसी राजनीतिक दल से अलायंस करने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि नेशनल कॉन्फ्रेंस बिना अलायंस के घाटी में अच्छा स्कोर कर सकती है। ये मैं नहीं, ये नेशनल कॉन्फ्रेंस के नेतृत्व का, उनके लीडरों का विश्वास बताता है, ये उनका विश्वास है। और सभी दलों का लगभग इस बात पर एकमत है सभी दल की नेशनल कॉन्फ्रेंस की पोजीशन बाकी दलों के कंपैरेटिवली बेटर है। अब जब आपकी पोजीशन बेटर है तो आपके मुकाबले में खड़ी है कांग्रेस, आपकी नेचुरल एलाई, क्योंकि आपको सेकुलरिज्म का ढोल पीटना है, इसी ढोल को पीट कर तो आप सत्ता में आ सकते हैं। या प्री पोल अलायंस में आपको वो गाना गाना है जो गाना लोगों को पसंद आए। पोस्ट पोल में क्या होगा वो फिर आपकी जिम्मेदारी है। नॉर्थ साउथ पोल का अलायंस भी हो सकता है और कांग्रेस के साथ अलायंस टूट भी सकता है, कोई बड़ी बात नहीं। नहीं आए जी कांग्रेस के नंबर, नहीं जनाब मिले विचार कांग्रेस के साथ, जनाब कांग्रेस वालों ने डिमांड कर दी हमें, हमको सीएम चाहिए, कांग्रेस वाले कहते हैं डिप्टी सीएम चाहिए, हमको देना नहीं है, इस तरह की बातें हो सकती हैं। चलिए बाहर। तो कहने का मतलब यह कि नेशनल कॉन्फ्रेंस की स्थिति इस समय बाकी दलों के कंपैरेटिवली काफी मजबूत है। यह मैं नहीं, राजनीतिक विशेषज्ञ कहते हैं, लोग बताते हैं। यह नेशनल कॉन्फ्रेंस के नेतृत्व का, उनके नेताओं का भी विश्वास है। अब चलिए आगे। अब इस विश्वास के बीच में नेशनल कॉन्फ्रेंस को जब ये कॉन्फिडेंस, इसको ओवर कॉन्फिडेंस भी कहिए, इस ओवर कॉन्फिडेंस के बाद नेशनल कॉन्फ्रेंस क्यों कोई सीट या कोई ऐसा, कोई ऐसी सीट कांग्रेस को देगी जो नेशनल कॉन्फ्रेंस को लगता है हम जीत सकते हैं। विश्वास है उनका, और विश्वास विश्वास है, क्या करेंगे आप? लेकिन कांग्रेस की मजबूरी यह है कि उन्हें यह लग रहा है कि अगर हमने अलायंस नहीं किया और हम अकेले लड़े तो जरा मुश्किल होगी। लेकिन यह समझ से परे है। अगर कांग्रेस के लिए अलायंस करके लड़ना और जीतना मुश्किल है तो फिर डीपीएपी के नेता जुगल किशोर, डीपीएपी के नेता अब्दुल मजीद वानी, डीपीएपी के बाकी नेता जो वापस पार्टी में आना चाहते हैं, जिनको लेकर जानकारी मिल रही, सूत्र बता रहे, हो सकता कल ना भी आए। क्यों आ रहे हैं वो? कोई विश्वास तो उनको कांग्रेस में, तभी तो वापस आना चाहते हैं। इसका मतलब उनको कहीं तो लग रहा है कि कांग्रेस कुछ जादू या कुछ कमाल करने वाली है, लेकिन पार्टी को अपने ऊपर विश्वास ही नहीं कि हम ऐसा कमाल अकेले कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे। पार्टी को यह लग रहा है कि अगर हम अकेले गए, तीन तीन कैंडिडेट एक ही विचारधारा के अगर खड़े हो गए तो मुसीबत हो सकती है। कांग्रेस ढूंढ रही है अलायंस पार्टनर, और जब कांग्रेस अलायंस पार्टनर ढूंढ रही है तो कांग्रेस की परेशानी क्या है वो समझिएगा। सबसे पहले आइए आप डोडा। डोडा में नेशनल कॉन्फ्रेंस के नेता हैं खालिद नजीब सोहरवर्दी। उन्होंने उन्नीस सौ छियानवे के बाद एक ही चुनाव जीता, वो चुनाव उनके पिता मौलाना अताउल्लाह सोहरवर्दी के देहांत के बाद, स्वर्गीय मौलाना अताउल्लाह सोहरवर्दी के देहांत के बाद उन्होंने डोडा से चुनाव जीता। उसके बाद साल 2002 के चुनाव में वहां से विजयी हुए अब्दुल मजीद वानी। साल 2008-9 में चुनाव हुए, जीते वहां से फिर अब्दुल मजीद वानी। और 2014 के चुनाव में अब्दुल मजीद वानी को पटखनी दी शक्ति राज परिहार ने। लेकिन तीनों चुनावों में हार हुई खालिद नजीब सोहरवर्दी की। अब्दुल मजीद वानी चले गए डीपीएपी में। कांग्रेस के पास थे रियाज अहमद। अब्दुल मजीद वानी की डीपीएपी जब आहिस्ता आहिस्ता उनकी किश्ती हिंडोले खाने लगी, डूबने लगी, तो डूबते डूबते किस्सा हो गया और अब्दुल मजीद वानी को सूत्र ये बताते हैं लगा कि कांग्रेस में वापस जाते हैं। अब तैयारी हो गई, स्टेज सज गया, मालाएं आ गई, लेकिन तब तक नेशनल कॉन्फ्रेंस ने भेज दिया खालिद नजीब सोहरवर्दी को, आप जाइए फौरन अपना फॉर्म भरिए। वो अपना नामांकन भर गए। अब अब्दुल मजीद वानी खड़े होंगे आजाद उम्मीदवार के तौर पर चुनाव लड़ने के लिए। चलिए, रियाज ऑफिशियल कैंडिडेट हो सकते हैं कांग्रेस के। अभी मजेदार बात देखिए। और डोडा ईस्ट से भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी चार पांच लोग हैं, गजय सिंह राणा हैं, स्वामी राज हैं, उसके अलावा इश्तियाक वानी हैं, उसके अलावा एक और प्रत्याशी हैं।
चार प्रत्याशी हैं भारतीय जनता पार्टी के, कोई इनमें से एक खड़ा हो जाएगा। और अगर ये लड़ाई तिकोनिया हो गई, मजीद वानी, रियाज अहमद और खालिद नजीब सोहरवर्दी, तो इनका वोट बढ़ जाएगा तीन भागों में। भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी जो है वो कमल का फूल खिला जाएगा वहां पर, संभावना हो सकता है, हो सकता है ना भी हो, हो सकता है हार जाए, लेकिन त्रिकोणीय मुकाबला वहां पर होगा। अब बताइए यहां पर कांग्रेस क्या करे? मजीद वानी, अब्दुल मजीद वानी पार्टी में आए नहीं, तो जाहिर सी बात है जब पार्टी में है नहीं तो मैंडेट देने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। रियाज पार्टी में है, उन्हें मैंडेट मिल नहीं सकता क्योंकि कोलिशन हो गई। चलिए आगे बढ़िए, अब भद्रवाह आइए। महबूब इकबाल बाजे गाजे के साथ तैयारी करके बैठे हैं कि भाई नेशनल कॉन्फ्रेंस का प्रत्याशी मैं चुनाव में नहीं लड़ना है। मोहम्मद स्वर्गीय मोहम्मद शरीफ नाज के सुपुत्र नदीम नियाज जो डीडीसी भी हैं, राजनीतिक अनुभव भी रखते हैं, वो कहते हैं जनाब दावेदारी तो मेरी है, मैं तो महबूब इकबाल के मुकाबले में ज्यादा मजबूत हूं क्योंकि मैं तो एक राजनीतिक आदमी हूं, पूरा दिन कॉन्स्टिट्यूएंसी में घूमता हूं, तो यहां तो दावेदारी मेरी है। अब जाहिर सी बात है यहां भी त्रिकोणीय मुकाबला, भारतीय जनता पार्टी का एक कैंडिडेट और नेशनल कॉन्फ्रेंस का भी एक और कांग्रेस का भी। अब बताइए यहां पर अगर दोनों के बीच में कोई अलायंस होता है और दो के मुकाबले में एक लड़ता है तो एक बागी हो जाएगा, चलो जी मैं बागी, मैं भी लड़ूंगा। और संभवतः यह भी है जो डीडीसी के चुनाव में हुआ, एक तरफ से नेशनल कॉन्फ्रेंस ने गुपकार की तरफ से कैंडिडेट खड़ा किया, दूसरी तरफ से नेशनल कॉन्फ्रेंस का अपना कैंडिडेट भी खड़ा हो गया। और कमाल यह हुआ कि जब वो डीडीसी का चुनाव जीता तो वो नेशनल कॉन्फ्रेंस में वापस आ गया। ऐसा जम्मू में कई जगहों पर देखने को मिला। म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के चुनाव में कांग्रेस का प्रत्याशी भी खड़ा हुआ, गुपकार का प्रत्याशी भी खड़ा हुआ, नेशनल कॉन्फ्रेंस का प्रत्याशी भी खड़ा हुआ, उसमें तीसरा एक प्रत्याशी जीत गया। अब आइए डोडा की स्थिति, भद्रवाह की मैंने आपको बता दी। अब बात जहां तक डोडा वेस्ट की है, डोडा वेस्ट में शक्तिराज परिहार हैं और डोडा वेस्ट में डॉक्टर चमनलाल लड़ सकते हैं, तो यहां पे कोई बड़ी लड़ाई वाला मामला नहीं है। ये सीट कांग्रेस के पाले में जाए, नेशनल कॉन्फ्रेंस के पाले में जाए, इसका कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि इस सीट के ऊपर गणित कुछ और है। अब आइए तीसरी सीट जिसके ऊपर खींचातानी रस्साकशी चल रही है, इंदरवाल। इंदरवाल में एक ताकतवर ठेकेदार ने कर ली नेशनल कॉन्फ्रेंस ज्वाइन। मालदार ताकतवर ठेकेदार वहां से खड़ा है और नेशनल कॉन्फ्रेंस का प्रत्याशी। और पिछले दिनों इस ताकतवर मालदार आदमी ने एक मस्जिद या एक मदरसे के लिए कुछ चंदा भी दिया और उसकी खबरें भी बड़ी चली। हमारे स्ट्रेट लाइन मैग पर भी बड़ी अच्छी खबर चली, सब ने उनको मशहूर किया। वो जम्मू आए, जम्मू में भी उनने उनका वो चर्चा हुआ कि जनाब इन्होंने फलां चीज के लिए, मदरसे के लिए, मस्जिद के लिए चंदा दे दिया, बड़ा मशहूर। और उनकी एक छवि भी लोगों के बीच में ठीक ठाक है। अब वो हैं नेशनल कॉन्फ्रेंस के प्रत्याशी। कांग्रेस के प्रत्याशी जो खुद को, जिन्होंने खुद अभी तक अनाउंस करा हुआ, शेख जफर हैं, अच्छे हैं, युवा नेता हैं, दूर दराज के इलाके से आते हैं, बड़ी अच्छी खूबसूरत तकरीरें करते हैं।
वो भी कांग्रेस के प्रत्याशी हैं। उसके अलावा कांग्रेस के पास कुछ और लोग भी हैं और एक और आदमी है गुलाम मोहम्मद सरूरी। खबर यह आ रही थी कि गुलाम मोहम्मद सरूरी श्रीनगर में थे, सूत्रों ने कहा कि वो कांग्रेस में वापस जाना चाहते थे, लेकिन उनके परिवार से जब मैंने बात की तो उन्होंने कहा जी ये अफवाहें हैं, बकवास है, ऐसा कुछ नहीं है, सरूरी, गुलाम मोहम्मद सरूरी कभी भी डीपीएपी नहीं छोड़ेंगे, वो डीपीएपी के बड़े नेता हैं। ठीक है जी, चलिए ये किस्सा भी। अब आप सोचिए यहां पर क्या होगा। अब आइए बानिहाल, पहले मैंने आपको बता दिया सज्जाद शाहीन वहां कांग्रेस की दावेदारी क्यों है, क्योंकि कांग्रेस वहां पर विजयी हुई 2008 में, विजयी हुई 2014 में। अब कांग्रेस के प्रत्याशी और पूर्व प्रदेश अध्यक्ष विकार रसूल पूछते हैं कि भैया दो बार तो हम जीते हैं, तो जिस सीट पर हम जीते हैं वहां हम नेशनल कॉन्फ्रेंस को मैंडेट क्यों लेने दें, किस लिए लेने दें, ये तो हमारी सीट है, पक्की बनती है। और मैं और कांग्रेस के लिए परेशानी ये कि वो पूर्व प्रदेश अध्यक्ष को कैसे कहें कि जनाब आप छोड़ दीजिए, नेशनल कॉन्फ्रेंस को सीट दे दीजिए, तो यहां पे भी लड़ाई है। और यह भी समझिए कि सज्जाद शाहीन उमर अब्दुल्ला के बड़े करीबी हैं। अब अपने करीबी के लिए तो जाहिर सी बात है वो बात करेंगे कि भाई यहां तो हम मानने वाले आपकी बात नहीं, ये भी लड़ाई है। फिर आइए सुरनकोट में चौधरी मोहम्मद अकरम गए नेशनल कॉन्फ्रेंस में, क्योंकि शाहनवाज चौधरी एक बड़े नेता हो गए। बड़े नेता जाहिर सी बात है डीडीसी से मेहनत कर रहा है, नौजवान आदमी है और बड़े नेता हो गए। अब चौधरी अकरम को लगा कि भाई ये तो शाहनवाज कांग्रेस में फिट हो गए हैं तो मेरा सिलसिला यहां पर है नहीं, तो चलिए निकल जाते हैं। निकल गए और चले गए नेशनल कॉन्फ्रेंस में। अब वो पूछते हैं कि भैया तुम लगे, आप लोग लगे ऊपर बड़े नेता अलायंस करने, नीचे मैंने पार्टी जिस लीडर के चक्कर में छोड़ी, कल आप मुझे कहोगे कि जनाब ये जो लीडर साहब है इनके साथ मिलकर अब कैंपेन करना है और शाहनवाज चौधरी जिंदाबाद का नारा लगाना, मैं क्यों लगाऊं? मैं तो स्वर्गीय चौधरी मोहम्मद असलम का बेटा हूं, मैं तो उस आदमी का बेटा हूं जो इतना इतने लंबे समय तक लेजिस्लेटर रहा है। अब मैं क्या कहते हैं, एक कहते हैं ना जो पुराने लीडर होते हैं उनको आदत होती है, तकरीर में कहते हैं वो ये बात कहते हैं नौसिखिए बच्चों के सामने अब हम क्या कहते हैं हथियार छोड़ दें। जाहिर सी बात है वो भी मैदान में है और पूर्व एमएलए हैं सुरनकोट से, वो कैसे अपनी दावेदारी छोड़ दें? वो छोड़ेंगे नहीं, और एक डीडीसी मेंबर के सामने तो कतई नहीं छोड़ेंगे, तो वहां भी लड़ाई है। अब अगर शाहनवाज खड़े होते हैं तो चौधरी मोहम्मद अकरम भी खड़े हो जाएंगे। उनने कहना जी नेशनल कॉन्फ्रेंस वालों मैंडेट देना दो, नहीं देना मैं इंडिपेंडेंट खड़ा। और नेशनल कॉन्फ्रेंस वालों ने भी राजनीति यही है, उनने कहना कि ठीक है आप लड़ लीजिए, अच्छा है बढ़िया है, लड़ लीजिए, कोई बात नहीं, जीतेंगे तो आ जाइएगा। फिर हमने डीडीसी के चुनाव में यही देखा कि आप गुपकार के मुकाबले में लड़िए, जीतते हैं तो वापस आ जाइएगा। तो ये सुरनकोट में दिक्कत है। रजौरी की मैं ऑलरेडी कह चुका हूं, शब्बीर खान भी हैं।
और उनके साथ में जज साहब भी हैं, उन, उन, उनकी भी टक्कर है जबरदस्त। और इसी तरीके से बुद्धल कॉन्स्टिट्यूएंसी में चले जाइए। नेशनल कॉन्फ्रेंस की तरफ से थे लियाकत नसीम, नसीम लियाकत। नेशनल कॉन्फ्रेंस में आ गए जावेद चौधरी, और जावेद चौधरी के मामा जी जुल्फिकार चौधरी निकल गए बीजेपी। मामला सिर्फ चुनाव का है, भैया चुनाव जीतना है। नेशनल कॉन्फ्रेंस के प्रत्याशी जावेद चौधरी, नसीम लियाकत हो सकता है थाना मंडी चले जाएं, बताया ही जा रहा, हो सकता है ना भी जाएं, हो सकता है इंडिपेंडेंट हो जाए, हो सकता है पीडीपी में चले जाएं, हो सकता है, संभव। लेकिन अभी तक नसीम लियाकत एक अनुशासित नेशनल कॉन्फ्रेंस के लीडर के तौर पर खामोश है, कोई खबर उनको लेकर नहीं आ रही, वो कहीं जा रहे हैं इधर उधर, कुछ भी नहीं आ रहा, ठीक है। हो सकता है वो किसी और कॉन्स्टिट्यूएंसी से चुनाव लड़ें, मगर आप सोचिए इस कॉन्स्टिट्यूएंसी में अगर कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस मिलकर यह तय करते हैं कि जनाब बुद्धल से, बुद्धल की सीट हमने दे दी कांग्रेस को, तो जावेद चौधरी क्या करेंगे कि भैया हम तो नेशनल कॉन्फ्रेंस में चुनाव लड़ने आए थे, तो ये तो दे दी उनने सीट किसी और को, तो ये कहानी भी फिट नहीं बैठेगी। तो कुल मिलाकर बात कहने की यह कि इन सीटों के ऊपर तो मतभेद है ही है, उसके अलावा लड़ाई थोड़ी आगे और है। लड़ाई यह भी है कि इन सीटों के ऊपर अरेंजमेंट के साथ में वो जो फ्रेंडली कॉन्टेस्ट कहा जा रहा है वो क्या है। अब आप डोडा में डीडीसी के चुनाव में देखिए, अगर आप डीडीसी के चुनाव के नतीजों का आकलन करेंगे तो डीडीसी का चेयरपर्सन, डोडा की डीडीसी का चेयरपर्सन नेशनल कॉन्फ्रेंस का होना चाहिए था, लेकिन क्यों नहीं हुआ? क्योंकि तीन सीटें नेशनल कॉन्फ्रेंस ने अपने पाले में डलवा ली और तीनों सीटें वो हार गए। और जब वो तीन सीटें, और ऐसी तीन सीटें अगर आप देखेंगे, आंकड़े बताते हैं कि अगर इन तीन सीटों पर अलायंस का एक कैंडिडेट होता तो बाजी पलट देते, लेकिन नहीं। अब ये है दोनों पार्टियों की स्थिति, इसमें पलड़ा भारी है नेशनल कॉन्फ्रेंस का, ये समझ लीजिए। उन्हें अलायंस की कोई किसी भी राजनीतिक विशेषज्ञ से, किसी भी पॉलिटिशियन से, किसी भी राजनीति को समझने वाले आदमी के पास जाइए, उसे कहिए कि क्या स्थिति है, वो कहेगा नेशनल कॉन्फ्रेंस की स्थिति ठीक है, बीजेपी की जम्मू संभाग में स्थिति कागज पर ठीक है, दोनों पार्टियों की। देखिए, चुनाव लड़के जीतना एक अलग कहानी है, चुनाव से पहले हमारा आंकलन कागजी कहानी है जो हमको दिख रहा है। जब मैदान में उतरेंगे, दंगल शुरू होगा, तब जाकर पता चलेगा ये जो कागज में ताकतवर नजर आ रहे थे, जमीन पर इनकी स्थिति क्या है। ठीक है जी। तो फिलहाल नेशनल कॉन्फ्रेंस कांग्रेस के बीच में ताड़फाड़ चल रही है। अलायंस नहीं होगा इसकी कोई इसकी संभावना ना के बराबर है। संभवतः अलायंस होगा, लेकिन कैसा ये समझ लीजिए। अलायंस ऐसा होगा कि नेशनल कॉन्फ्रेंस कांग्रेस होंगे अलायंस में, जिसको मैंडेट जिस कॉन्स्टिट्यूएंसी से नहीं मिलेगा वो प्रत्याशी आजाद उम्मीदवार खड़ा हो जाएगा। दोनों पार्टियों में लीडरशिप में इतना दमखम नहीं है कि वो किसी लीडर को यह कहें कि घर बैठ जाइए, आपको कह दिया हमने, आप लड़ेंगे नहीं, आप आजाद उम्मीदवार भी नहीं लड़ सकते, सुनेंगे नहीं। वो आजाद लड़ लेंगे लेकिन सुनेंगे नहीं। तो अनुशासन नाम की कोई चीज आप मत सोचिएगा कि दोनों पार्टियों के पास कोई ताकत है, कोई जादुई छड़ी है। क्यों? मान लीजिए नेशनल कॉन्फ्रेंस ने किसी को रोक दिया, वो पीडीपी के पास चला जाएगा, वहां से लड़ेगा, वहां से नहीं तो पीपल्स कॉन्फ्रेंस के पास जाएगा, वहां से लड़ेगा, नहीं बात बनी तो अपनी पार्टी से लड़ लेगा, और अगर नहीं बात बनी तो बीजेपी को लगा कि इस प्रत्याशी हमारी तरफ आकर जीत सकता है तो हो सकता है वहां से जीत जाए, वहां से लड़ ले। आप देख तो रहे हैं, कल तक गनी चौधरी एक अलग तरह के राजनीतिक व्यक्ति थे, अब अचानक बीजेपी में है। मुर्तजा खान एहसान का बदला एहसान से चुकाने के लिए बीजेपी में चले गए हैं और मेंढर से भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी होंगे। हिसाब लगाइए आप। तो इस तरह की अब इस समय आप यूं कहेंगे कि किसी पार्टी को किसी आइडियोलॉजी से, किसी विचार से, देश भर के हालात से कोई लेना देना ना, वो कोई कहानी होती है, किस्सा होता है। At the end of the day what matters most is power. When you are in power that is what matters, nothing else matters. और रही बात नेशनल कॉन्फ्रेंस की, तो उनकी राजनीतिक मजबूरी भी है और संभवतः नेशनल कॉन्फ्रेंस की लीडरशिप में डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला इस बात को बखूबी समझते हैं कि एक यूनियन टेरिटरी में जहां सारी ताकतें लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास हैं, मैं सरकार तभी आराम से और सुकून से चला सकता हूं जब मैं ऐसे दल के साथ हूं जो दल केंद्र में भी सत्ता में। ये समझते हैं वो, लेकिन जाएंगे या नहीं जाएंगे ये तो डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला जाने और चुनाव के बाद जो नतीजे आएंगे वो बताएंगे। फिलहाल कागज ये बता रहा है। अब कागज से हटकर एक कहानी का मोड़ एक और है अंत में। वो मोड़ ये है कि सबकी अपनी अपनी कैलकुलेशन है। बीजेपी की कैलकुलेशन ये कि 25 सीटें जम्मू संभाग की में हमारी, नेशनल कॉन्फ्रेंस की भी कैलकुलेशन की 35 हमारी, सबकी कैलकुलेशन है। पीपल्स कॉन्फ्रेंस की भी कैलकुलेशन, पीडीपी की भी कैलकुलेशन, सबकी अपनी अपनी कैलकुलेशंस है। ठीक है जी, ये कैलकुलेशंस को रखिए साइड पर और कहानी का अगला हिस्सा सुनिए। हिस्सा नंबर एक ये कि इंजीनियर अब्दुल रशीद अभी तक बाहर नहीं आए हैं। इंजीनियर अब्दुल रशीद कौन है? वो वो इंजीनियर अब्दुल रशीद हैं जिनको जेल से बाहर निकालने के लिए लोकसभा के चुनाव में घाटी के नॉर्थ कश्मीर में लोगों ने दबा के वोट दिया। ठीक है जी, अब दबा के वोट दिया क्यों? नौजवानों से पूछो, ने कहा कोई वोट नहीं देना था, वोट इसलिए दिया क्योंकि हमको इंजीनियर रशीद को बाहर निकालना है जेल से। ठीक है जी, अब राजनीतिक लोगों ने अपने, और भाषणबाजी भी शुरू हो गई है। कल मैं मोहम्मद अकबर लोन, बड़े जबरदस्त नेता, बड़े कमाल के आदमी, उनके बेटे की बातें सुन रहा था। वो एक पत्रकारों से बात करते हुए कह रहे थे कि इंजीनियर रशीद बीजेपी के एजेंट, इस तरह की कोई बातें कर रहे थे वो। ये समझते हुए, ये समझे बगैर कि अगर 28 तारीख को, 28 अगस्त को इंजीनियर रशीद की बेल हो जाती है और वो चुनाव लड़ने के लिए खुद मैदान में उतरते हैं, चुनाव लड़ने के, चुनाव लड़वाने के लिए अवामी इत्तेहाद पार्टी की तरफ से मैदान में उतरते हैं, तो फिर कागजी, मैं कागजी घोड़े दौड़ा रहा हूं, कोई कल को यह ना कहे आपने ये कहा था जी, मैंने ना, मैं कागजी घोड़े दौड़ा रहा हूं कागज पर। कागज पर यह फिर कहा जाता है कि भैया जो आदमी जेल में था और जिसको जेल से बाहर निकालने के लिए लोकसभा के चुनाव में लोगों ने दबा के वोट डाला, कल जब वो वापस आएगा और सड़कों के ऊपर घूमना शुरू करेगा और अपना हाथ हवा में हिलाएगा, तो क्या ये संभव है, क्या ये मुमकिन है कि कोई वेव नहीं बनेगी, कोई हवा नहीं चलेगी और वो नॉर्थ कश्मीर की 10-12 सीटों के ऊपर समीकरण बिगाड़ने का काम नहीं करेंगे? मुझे लगता है कोई भी राजनीति कहेगा जी ऐसा तो संभव ही नहीं है। वो आएंगे तो गड़बड़ तो थोड़ी बहुत होगी। और ये भी मुमकिन नहीं है कि सैयद अल्ताफ बुखारी, जो जिसे लोग कह रहे हैं ना बिस्तर बंद, कोई बिस्तर बंद नहीं होता यहां। सज्जाद गनी लोन खत्म, पीपल्स कॉन्फ्रेंस का कुछ नहीं है ना, ऐसा भी नहीं है। अलग अलग कॉन्स्टिट्यूएंसीज में लोगों का अपना अपना दमखम है। चुनाव असेंबली के हैं, लोकसभा के नहीं है। हर क्षेत्र में अपने अपना दमखम लोगों का है। और नेशनल कॉन्फ्रेंस भी कोई दूध की धुली हुई नहीं है, लोग आरोप अभी लगाएंगे, वो शुरू होगा सिलसिला, तो वो भी कहीं ना कहीं तो कुछ ना कुछ तो करेंगे। और आजाद लोग उम्मीदवार भी खड़े होंगे, क्योंकि मैंने आपको कहा कि अगर अलायंस हुआ तो बड़े सारे आजाद भी हो जाएंगे। तो जब ये आजाद उम्मीदवार भी मैदान में, पीडीपी भी मैदान में, अवामी इत्तेहाद पार्टी भी मैदान में, सारे मैदान लेगी, ऐसा नहीं होने वाला। पीडीपी का भी किस्सा है अपना। तो इसका मतलब ये हो गया कि वो जो 30 और 35 की कहानी चल रही है नेशनल कॉन्फ्रेंस के सर्कलों में, 47 में से, तो काम थोड़ा मुश्किल है। नेशनल कॉन्फ्रेंस पे दमखम है, कर सकते हैं, पर इतना आसान भी नहीं है। डगर पनघट की है, मुश्किल हो जाएगा। और उसके बाद जैसे मैंने आपको कहा कि नेशनल कॉन्फ्रेंस को अभी कोई जरूरत कोई अलायंस करने की नहीं है। They are comfortable and they are sitting comfortably, they know it, उनको पता है, उमर अब्दुल्ला, फारूक अब्दुल्ला जानते हैं, उनकी सारी लीडरशिप जानती है। बीजेपी कंफर्टेबल, उनको लगता है कि भाई हमें तो कुछ, हमें तो बस प्रत्याशी उतारने हैं। और इतनी मारा मारी है बीजेपी में टिकटों की कि जनाब मत पूछिए।
मतलब एक एक जगह चार चार कैंडिडेट। और अब खतरा यह लग रहा है कि जब कल या परसों कहीं आ, कल मीटिंग होने जा रही है, प्रधानमंत्री उसको चेयर करेंगे, नामों की घोषणा उसके बाद हो जाएगी, मानिएगा कि सर फटेंगे बीजेपी में। जिनको मैंडेट नहीं मिलना, कुछ तो चलिए उसमें बहुत सारे संगठन हैं, समझाए बुझाए जाएंगे, जो तो संघ के हैं, जो तो पार्टी के अंदर के लोग हैं, जो क्या कहते हैं पार्टी में लंबे समय और समझाए, चलो छोड़ो कोई बात नहीं, कुछ नहीं होता है, चलो आपको आज नहीं बाद में ये बोर्ड में फलाना ढमकाना, चलिए साइड पे हो सकता है वैसा। लेकिन कुछ तो वो होंगे जो कहेंगे कि भैया ना चलेगी तुम्हारी कहानी, हमको ना मिला मैंडेट, हम उतरे मैदान में। क्योंकि अब परिस्थितियां थोड़ी सी बदली हुई हैं। 303 पे बीजेपी जो बोलती वही होता, 240 पे बीजेपी डरा नहीं सकती कैंडिडेटों को ज्यादा, मैदान में उतरने की संभावना कंपैरेटिवली पहले कंपैरेटिवली बहुत ज्यादा है। यह है सारा आकलन। तो मतलब कहने की बात यह है कि कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस के बीच में अलायंस ना होने का सबसे बड़ा कारण नेशनल कॉन्फ्रेंस का ओवर कॉन्फिडेंस और नेशनल कॉन्फ्रेंस का अपने कैडर पर, अपनी पार्टी पर पूर्ण विश्वास। और इसे ओवर कॉन्फिडेंस कहिए, कॉन्फिडेंस, दोनों बातें एक जैसी, उन्हें पूर्ण विश्वास है। कोई सेफोलॉजिस्ट ऐसा नहीं है जो नेशनल कॉन्फ्रेंस को यह कहता हो कि जनाब आपको कोई डर नहीं है, आप घबराने की कोई जरूरत है, ठीक है जी। लेकिन जब आप राजनीतिक मैदान में उतरते हैं, कागजी घोड़े दौड़ाने से बात नहीं बनती, चुनाव लड़कर जीतना पड़ता है। तो वही नेशनल कॉन्फ्रेंस को भी करना है कि चुनाव लड़ना है और जीतना है, और वो पता चलेगा 18 सितंबर को जब पहले चरण के चुनाव होंगे। नामांकन कोई भी भरे, खबर जिसे मैंने आपको बता दिया बिल्कुल क्लियर है कि 90 की 90 सीटों पर कांग्रेस नेशनल कॉन्फ्रेंस के पास प्रत्याशी है। कांग्रेस जिस फॉर्मूले पर काम कर रही है 50-40, 50 सीटों पर नेशनल कॉन्फ्रेंस लड़े, 40 पे हम लड़ेंगे। पर नेशनल कॉन्फ्रेंस 40 सीटें छोड़ देगी, बड़ा मुश्किल है, बहुत मुश्किल है, असंभव नहीं हो सकता, बहुत मुश्किल है। और अगर कर भी दिया नेशनल कॉन्फ्रेंस ने ऐसा, तो इससे मैंने आपको कहा कि बागियों ने बागियों ने बागी होना है, और जैसे मैंने आपको कहा कि बागियों का बागी होना इतना खतरनाक नहीं होगा जितना खतरनाक अक्सर पार्टियों के लिए होता है। क्यों? क्योंकि बागियों को भी आशीर्वाद होगा कि ठीक है भाई, अलायंस हो गया, ठीक है, वो पता चल गया, लेकिन आप अब आप लड़ना चाहते हो तो हम क्या करें? और फिर जब चुनाव के बाद जीतेंगे तो कहेंगे यार अब आप वापस आ रहे हैं तो हम कैसे रोकें इनको, ठीक है जी। तो यह है कारण कि नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस के बीच में कोलिशन क्यों नहीं हो रहा। अब अंत में आम जनता के लिए सिर्फ दो बातें।
जिस विचार, जिस सोच, जिन आशाओं और जिन उम्मीदों के साथ आप वोट डालने जाते हैं और जिस एजेंडे को पढ़ने के बाद आप वोट डालने जाते हैं, मेहरबानी करके ना किया करें। आप बिजली, पानी, सड़क, नौकरी, एम्प्लॉयमेंट, फलाना ढमकाना, इसके अलावा किसी भी मैनिफेस्टो का कुछ भी ऐसा न पढ़ा करें जो मुमकिन नहीं है, पॉसिबल नहीं है। और जो भी व्यक्ति ये सारी चीजें आपको इंश्योर कर सकता है, बेहतर अस्पताल, बेहतर स्कूल, बेहतर कॉलेज, बेहतर यूनिवर्सिटी, बेहतर एम्प्लॉयमेंट के एवेन्यूज, बेहतर कारोबार, बेहतर रोजगार, बेहतर बिजली, बेहतर पानी, आप उस आदमी को अपना प्रत्याशी चुनिए, उस आदमी को वोट डालिए। ये 370, 35 ए, होम डिपार्टमेंट में जी इनको छोड़वा देंगे, पोटा पीएसए रिवोक करेंगे, फलाना करेंगे, ढमकाना करेंगे, अनरियलिस्टिक। और जिस पार्टी के पास गैलेक्सी ऑफ इंटेलेक्चुअल्स हो, गैलेक्सी है, नेशनल कॉन्फ्रेंस के पास चाहे वो वित्तीय विभाग फाइनेंस डिपार्टमेंट हो, बिजली हो या कोई भी विभाग हो, उन विभागों के कुछ बहुत काबिल और लायक आदमी उनके पास है। अब्दुल रहीम राथर एक बहुत बेहतरीन फाइनेंस मिनिस्टर रहे हैं। वो सच्चाई जानते हैं, उन्हें पता है क्या पॉसिबल है क्या पॉसिबल नहीं है, लेकिन उन्होंने मैनिफेस्टो में जो बातें लिखी हैं, मुझे यकीन है कि वो लिखते लिखते भी उनको लगा होगा कि यार नहीं लिखना चाहिए था, ये क्या लिख रहा हूं मैं, तो मुमकिन ही नहीं, मैं जानता हूं नहीं होगा। एक शेर लिखने से बातें नहीं बनती हैं। अगर शायरी से इनकलाब आता और इनकलाब आने से कोई बहुत कमाल की चीजें हो जाती, तो फिर अल्लामा इकबाल ने जो शायरी लिखी है उससे ऐसा इनकलाब आना चाहिए था कि दुनिया का सबसे प्रॉस्पेरस देश हमारे बगल में होना चाहिए था। लेकिन अल्लामा इकबाल की शायरी से इंस्पायर होकर जो देश निकला उसका हाल क्या है वो आप मुझसे बखूबी, मुझसे ज्यादा बेहतर जानते हैं। तो अपने मैनिफेस्टो के पहले पन्ने पर शेर लिखने से इनकलाब नहीं आते। सच्चाई को कबूलना और अपने लोगों के साथ वही वादा करना जिसको आप वफा कर सकें, मुझे लगता है आज की राजनीति की सबसे बड़ी जरूरत यही है। लेकिन फिलहाल जो बात बड़ी थी वो यही थी कि कांग्रेस की मजबूरी, नेशनल कॉन्फ्रेंस की कोई मजबूरी नहीं, बीजेपी को अलायंस की फिलहाल कोई जरूरत नहीं, पीडीपी इस मैदान में उतरी है इस एजेंडे और इस झंडे और इस डंडे के साथ कि हमको 10 से 12 तक या 14 तक जो भी हमारा नंबर होगा वहां तक पहुंचना है और अच्छा परफॉर्म करना है। और खासतौर पे तब जब हमारी पार्टी के दो फाड़ किए गए, अपनी पार्टी को अपने आप को साबित करना है कि हम हैं, पीपल्स कॉन्फ्रेंस को साबित करना है कि आज भी नॉर्थ कश्मीर में उनकी तूती बोलती है। और उसके बाद बाकी जितने भी दल हैं उनको भी अपनी प्रेजेंस महसूस करवानी है। तो इसलिए ये चुनाव सबके लिए अपनी अपनी तरह से इंपॉर्टेंट है, बट दो ही दल ऐसे हैं जिनको, जिनमें कॉन्फिडेंस भी है और ओवर कॉन्फिडेंस भी है। देखना यह होगा कि जम्मू कश्मीर की जनता 18 सितंबर से जब वोट डालना शुरू करेगी और 4 अक्टूबर को जब नतीजे आएंगे तो जो कॉन्फिडेंट और ओवर कॉन्फिडेंट हैं, क्या वो लड्डू बांटेंगे, या जो खामोश हैं और कोशिशें कर रहे हैं, क्या उन्हें लड्डू बांटने का और पटाखे फोड़ने का मौका मिलेगा? इस पर हमारी नजर रहेगी और जब ये होगा आप तक जरूर पहुंचाएंगे।